हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Tata Punch के Facelift मॉडल के बारे में। मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल से जानकारी दूंगा। जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकॉन दबाना ना भूले ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करें Tata Punch के Facelift मॉडल के लुक के बारे में, तो आपको इसका लुक पहले जैसा ही देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसके फीचर्स के बारे में। तो दोस्तों, आपको इस Facelift मॉडल में बहुत सारे फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं, जैसे कि आपको इस सेगमेंट का पहला 10.25 इंच का touch screen infotainment system, Android Auto and Apple CarPlay connectivity, wireless phone charger, grand console, rear AC vents और type C USB fast charger जैसे फीचर्स से लेस है ये Facelift मॉडल है। और दोस्तों, साथ ही में Tata Punch के एडवेंचर परसोना ग्रेड में अधिक किफ़ायती सनरूफ मिलने वाला है। वहीं दोस्तों, अपडेटेड पंच में दूसरे कई फीचर्स प्री Facelift मॉडल से लिए गए हैं। इनमें auto climate control, power folding wing mirror, puddle lamp, rear seat centre armrest के साथ ऑटोमेटिक हेडलैम्प और प्रोजेक्टर हेडलैम्प जैसे फीचर्स मौजूद है। अब बात करते हैं इसकी सेफ्टी के बारे में, तो Tata Punch Facelift को ग्लोबल NCAP से फैमिली सेफ्टी के लिए क्रैश टेस्ट में 5 स्टार रेटिंग मिली है। इसके अलावा दोस्तों, इस कार में आपको standard dual airbag, central locking और ABS technology भी मिल जाती है। दोस्तों, Engine की बात करें तो आपको इसके Engine में भी कोई बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों, आपको बता दूं कि अपडेटेड Tata Punch में मौजूदा 1.2 लीटर और 3 cylinder naturally aspirated petrol engine का यूज किया गया है, जो 86 bhp की अधिकतम पावर और 113 Nm का पीक टॉर्क जनरेट करने में सक्षम है। कार के Engine को 5 स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक गियर बॉक्स से जोड़ा गया है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसकी कीमत के बारे, तो बता दूं कि कंपनी ने अपडेटेड Tata Punch को भारतीय मार्केट में छह लाख बारह हजार रुपये की शुरुआती Ex-Showroom कीमत पर लॉन्च किया है। तो दोस्तों, आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में अपना ओपिनियन जरूर बताएगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।